तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि YouTube में जो handle का फीचर आने वाला था, जिससे कि आप हर चैनल को मतलब वेरीफाई कर सकते हैं कि ये चैनल किसका है, वो फीचर फाइनली आ चुका है। तो अभी ये सभी यूज़र को नहीं मिला, लेकिन धीरे धीरे ये रोल आउट होना स्टार्ट हुआ है। तो जिन भी यूज़र को मेल आ चुका है कि आप YouTube handle सेट कर सकते हैं, वो अपने चैनल के लिए handle सेट कर सकते हैं। तो मेरा फ़िलहाल एक चैनल के लिए आ चुका है, मैं आपको मेल दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं you can now choose your YouTube handle ये मेल आएगा। अब ये जिस चैनल के लिए आएगा, आप अब यहाँ पे देख सकते हो आपका चैनल का नाम रहता है यहाँ पे, तो उसी चैनल में आप सेट कर पाएंगे। मान के चलिए आपको दो तीन चैनल है, चार चैनल है, <clears throat> तो सारे में नहीं, जिस भी चैनल के लिए ये मेल आएगा आपको उस चैनल में कर पाइएगा। और जब ये फाइनली पब्लिक हो जाएगा, मतलब सबके लिए हो जाएगा, फिर कोई भी इसको सेट कर सकता है। <clears throat> तो चलिए इसको सेट करके हम लोग देते हैं। तो यहाँ पे आप लिंक की डायरेक्ट क्लिक करके भी जा सकते हैं, और नहीं तो यहाँ पे आके आपको अपना youtube खोल लेना है। <clears throat> YouTube खोलने के बाद आपको यहाँ पे तीन डॉट में क्लिक करना है और नीचे आके यहाँ पे आपको सेटिंग में जाना है। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका ऑप्शन है एडवांस का, इसमें आपको जाना है। नहीं, इसमें नहीं दिया, एक मिनट। अच्छा, पहले आपको क्रिएटर स्टूडियो में स्विच कर लेना है, तब ये चीज़ आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आपको क्रिएटर मतलब इसका जो स्टूडियो है उसमें आपको चल जाना है, youtube स्टूडियो में, क्रिएटर स्टूडियो। यहाँ पे आपको सेटिंग में आना है। उसके बाद यहाँ पे आपको चैनल में आना है। चैनल में आने के बाद आपको यहाँ पे एडवांस में जाना है। ओ जनरल में ही है, सॉरी नहीं जनरल में भी नहीं दिख रहा है, sorry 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 sorry. यहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन में आना है। कस्टमाइजेशन में आने के बाद आपको यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन में आना है और आप देख सकते हैं ये handle का फीचर यहाँ पे दिख रहा है। तो फाइनली मैंने अपना YouTube चैनल जो ये स्केचिंग वाला था, मतलब ड्राइंग के लिए, उसमें ये handle लगा चुका है ऑलरेडी। तो आप यहाँ चाहें तो अपना handle चेंज कर सकते हैं और मतलब जो भी handle आप लगाना चाहें आप लगा सकते हैं। उसके बाद आपको चैनल को सर्च करने के लिए अभी देखिए जैसे मैंने ये अपना चैनल का handle लगा दिया है तो ये मेरा लिंक बन गया है जो मेरे चैनल को कभी भी कोई भी सर्च कर सकता है handle के द्वारा। तब यहाँ पे जैसे मैं ही ऐसे मतलब लिंक डालकर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरा ये जो चैनल है ड्राइंग वाला, ये ऑटोमेटिकली खुल जाएगा और इसको ढूंढने के लिए ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। मतलब जो भी जैसे बहुत सारे फ्रॉड हो रहे थे तो जिसके कारण ये handle का फीचर चालू हुआ है। अब है कि मतलब जिनका चैनल है आप वेरीफाई कर सकते हैं कि ये ओरिजिनल चैनल है या फिर कोई कॉपी चैनल है, क्योंकि ये handle किसी को दोबारा नहीं मिल सकता। अगर मान के चलिए हिमांशु टू थ्री एट सेवन मैंने ले लिया तब किसी और बंदे को ये चीज़ नहीं मिल सकता है। तो इससे ये चीज़ हो जाता है कि जो कॉपी चैनल और फेक चैनल होते हैं वो तुरंतली मतलब तुरंत ही आइडेंटिफाई हो जाएंगे और आप उसी चैनल पे जाएंगे जिस पे आपको ज़रूरी है, जिस पे आप जाना चाहते हैं। तो ये मेरा youtube का चैनल था जो बहुत पहले मैंने खोला था, तो इसमें ये फीचर आया है। और वही अगर मैं यहाँ पे अगर अपना <clears throat> अभी जो न्यू वाला चैनल है उसमें अगर स्विच करता हूँ तो आपको ये फीचर अभी नहीं दिखेगा, क्योंकि इसमें अभी शायद रोल आउट नहीं हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे कस्टमाइजेशन में आ जाते हैं, उसके बाद बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो आप देख सकते हैं अभी भी यहाँ कोई ऑप्शन नहीं है वैसा, तो आपको वेट करना पड़ेगा। जिसको अगर मेल नहीं आया तो आपको वेट करना पड़ेगा ताकि आपको ये फीचर जल्द ही मिल जाए। और जैसे फीचर मिला आप अपना handle सेट कर लें, उसके बाद फिर आप अपने <clears throat> चैनल को बड़ी आसानी से सर्च कर पाएंगे और मतलब तुरंत भी कोई आपके चैनल को सर्च कर पाएगा। बस आपका handle जैसे लगाएगा ऑटोमेटिकली आपका चैनल सर्च में आ जाएगा। और ये बहुत ही अच्छी बात है कि आप आपको चैनल किसी भी चैनल को आसानी से खोज सकते हैं और आप गलत चैनल में नहीं जा सकते हैं। जो ऑथेंटिक चैनल है जिसमें मतलब आप जाना चाहते हैं, जिसके लिए आप सर्च कर रहे हैं, आपको वही चैनल अब मिलेगा, क्योंकि handle एक ही handle दो यूट्यूबर को या दो YouTube चैनल को नहीं मिल सकता। जैसे मेरा ही <clears throat> खुद यहाँ देख सकते हैं आप दो तीन चैनल है, लेकिन इस सारे चैनल के लिए मुझे अलग-अलग का अलग-अलग handle मिलेगा। एक ही handle में ये सारे चैनल में यूज नहीं कर पाऊँगा। तो इसीलिए <clears throat> जिस भी आ, बंदे को मेल आ चुका है वो अपना handle बना सकते हैं, और जिनको नहीं आया वो वेट कर ले, बहुत जल्द ही आपको handle वाला फीचर मिल ही जाएगा कुछ दिन में। तो मेरा सिर्फ एक चैनल में भी आया है और देख सकते हैं इस चैनल में अभी नहीं दिख रहा है। अब जैसे मैं अपना दूसरा चैनल में स्विच करूँगा जिसमें मुझे मेल आया जिसके लिए, तो आप देख सकते हैं उसमें आपको दिखेगा कि यहाँ पे handle वाला फीचर है। अब यहाँ पे कस्टमाइजेशन में जाना है आपको और यहाँ पे आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन में जाना है और उसके बाद यहाँ पे आप अपना handle सेट कर सकते हैं। तो जिनको जिनको आया है वो कृपया अपना जो भी है handle सेट कर ले ताकि आपका चैनल को खोजने में आसानी हो आपके व्यूअर्स के लिए। तो इस वीडियो में बस यही बताना था कि youtube का handle आ चुका है और अब youtube में और भी कुछ नए फीचर आए हैं जिसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा क्या क्या ये नए फीचर है। अभी मैं कुछ ही देर में इसको बनाऊंगा। तो इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।